मस्कार दोस्तों रादे रादे कैसे हो आप सुभाश बाbonешь करता हूँ आप अच्छे होंगे कुछ होंगे स्वस्त्र होंगे तो जी सुभा सुभा का टाइम है बच्चे उट गे है हम भी उट गे हैं और फिर से इनकी चुट जूटी है चुटी ruler चुटि चुटि पर चुटि चुटि पर चुटि इतनी चुटिया करवादी इस बार लगातारी जिसकी कुछ है दनी स्कुल वालो नहीं तो और जैसे कि आप सभी को पता है तो आजकल फिर से मनी स्टार्ट कर दिया है जूस वगेरा तो यहां पर यह देखिए अब मैं जूस बनाओंगा और शिंपल तरीके से बनाने लगे बस इसमें सपेद कदू है जो पिठा कदू बलते हैं और यहां पर न किसमें टाइम और इंदू कर रही है यहां पर सब्सक्राइयों का काम अबना वैसे सब्सक्राइब का काम होता है अर लेड़ी का तो यह भी आज उसी काम के लिए है अर रोजी करता हूं को मैंने भी प्राण बती जूस लेना पुझी बना देता हूं अब जूस क्या लगा या अच्छा यह लगा या टुक्कन दुक्कन तो लगा वाता बेटा चलाओ फिदूस की यहां से इसे फिर फिर चलाओ चलाओ इसे निकल ले वाले नहीं निकल लाने अब छेटा आज क्रिश्न कि ला रहे हैं अब यह सुबर सुबर था वाला जूस अब जी जू नजी है चोटे वाले हाथ की उसके सुई टूटरे वह लादते में आनकी है वह चोटी की निलाए अबगा शुटी की लाएते अब जी जी देखें यहां पर हमारा जूस बन गया है मलब हमारा नहीं फ्रूट जूस बन गया है इसमें जो वाइट कद्ध उता ना जिसका पिठ्धा बनाते हैं वह वाला जो कद्ध होता है वह बहुत अच्छा होता है उसका जूस ना कोई भी पी सकता है तो वो प्यूकडड़ी लेके आए ते और एक बार लेके आके ना उससे हफ्ते आठ दिन का मतलब आराम से हो जाता है क्योंकि जादा तो होता नहीं बनाते नहीं उसमें बाद में फिर प्यूकड़ी चुकंदर मौसमी और संतरा कुछ भी रखा ओ। वो डाल देता है लेकिन में जो है इसमें वो सफेद कदू होता है जो पिठा कदू होता है एक तो जो हम लोग सबदें काती है लेकिन यह नहीं पित थे कोई सा भी दोनों तिन्नों में से तो यहां पे बस हम लोगों ने जूस पिया और उसके बाद थोड़ी देर बाद फिर मैं देखती रेगी क्या करना देखती क्या रहे हैं मनलब कुछ ना कुछ तो देखे होता ही है चुटी थी बच्चों की और यह आज का ही वीडियो है मॉर्णिंग का तो यहां पे फिर मैंने बच्चों के लिए काट दिये थे आम बच्चों के लिए काट दिये थे रूही को छोड़के बाकि सबने आम खाए रूही हमारी आम खाती नहीं बिलकुल भी कभी कबार तो जाता है भगवानी इसका सिद्धा हो तो बले यह खाले ने लेकिन खाती ही नहीं तो यहां पर मैंने काफी सारे आम काट दिये थे यह पापा जी ने भिजवाए थे घर से तो प्यो के डड़ी रात के टाइम लेके आये थे उधर से क्योंकि सामान उधरी होता है तो वहीं से आता है फिर हमारे पास तो मनलब जो लेके आता है ना उधरी रखते हैं तो वहीं से आता है फिर तो उसके बाद यहां पर मैं लगाने लगी थी मशीन और उसके बाद भी मुझे यह था मैंना का चलो मैं तो अपने कपड़े दो लेत थी अपना फिर मतलब 10 बजगे थे मैं सही में बताओं इस टाइम करते करते क्योंकि छुट्टी वाले दिन थोड़ा सा लेट ही प्रोसेस चलता है हमारा तो इस टाइम तक भी सुनी ता ना तो आई थी ना उसने कोई मैसेज किया ना फोन किया और मैं बताओं मैंने भी आज क सतम कर लें क्योंकि कपड़ों का काम नूप्टे का फिर मैं अंधर का अराम से कर लोगी क्यूंकि कीचन का सारा काम जुगा तो पढ़ता और उसके बाद पांद ने ना नेट का तार यरम कोई पहले मैंने यह रसोई वाली विंडो में बंदा फिर छोटा पड़ गया तो फिर मैंने पोडियों में बंदा और यह मैंने इसलिए बांद देता है जैसा दोनी है मोसम आप सभी जानते हैं कि अब तो बरसाथ सी का ही मोसम है तो उपर भी ने फैल लेंगे और वो नीचे भी अपनी सूखते अंदर पंके में भी यह टावल्स वगेरा रोज की होते हैं तो उनको फैलाने के लिए मैंने का यह मैं बांद देती हूँ यहां पर तो यहां पर फैला दूँए मैं ने तो यहां पर देखि बस मैं अपने कपड़े धुली रही ती तो तब ही मेरी मम्मी का फोन आ गया था तो पहले मैं मनलब बात भी कर दी ते अपनी मम्मी से और फोन भी मनलब यह क्या बोलते हैं इसको क्या कहते हैं इसको कपड़े भी धोरती और एक बात में यहां पर किलियर करती चलू क्योंकि सब लोगों को यह लगता है कि मनलब लड़की का इंटरफेयर तो मैं अपनी मम्मी से बात करती हूँ या मैं अपनी सास से बात करती हूँ बाकि किसी तीसरे से मैं बहुत ही महिने दो महिने में होगी बात तो भले ही मैं कर लिती हूँ लेकिन वैसे नहीं कि मैं किसी की लाइफ में इंटरफेर कर रही है या कुछ भी कर रही मैं बहुत फोन पे मेरे से ज़्यादा बात होती भी नहीं है मैं ज़्यादा से ज़्यादा तीन या चार मिनट बात कर लेती हूँ उस से उपर मैं बात नहीं कर सकती किसी के भी साथ और ना मुझे शोक है कि कहीं पे भी इंटरफेर करने का ना अपने सफराल वाले घर में ना अपने माई के वाले घर में क्योंकि मेरा अपना घर है भाई मैं अपने घर के कामों में मैं इतनी वेस्त रहती हूँ कि मुझे किसी के जीवन में जापने की या कुछ भी उनके लिए सोचने करने की जरूरत नहीं है सब अपना देख सकते हैं अच्छा बुरा जब किसी को बुरा करना है तो वो खुदी करेगा अच्छा करना है तो भी खुदी करेगा किसी के कहने से ना तो वो करेगा और ना रुकेगा तो यह चीज मैं बस बोलना चाती थी तो खयर देखे जिजी, बस यहाँ पर मेरे लगबग धुल गए हैं और यहाँ पर थेके तार जो मैंने बथ भन दी थी इसी पही मैंने बच्चों के कपड़े जो बच्चों की उनिफॉ Maar तिन्रों की वह फैला दी थी और kitchen के बरतन थोड़े से ज़ादा हो रहे थे क्योंकि इससे एक दिन पहले मैंने रात के टाइम बरतन नी साफ किये क्यों नहीं किये वो तो खेरे एक अलग चीज है पर मैंने किये नहीं दें मैंने का चलो सुभा कर लूँगी वैसे में छोड़तीनी अपने बर्तन लेकिन कहीं बार हो जाता है कि मैं बलब इंसान या तो मननी होता है कहीं भार दिखकत हो जाती है तो यहाँ पर मैंने मांजनी शुरू कर दिया हैं बर्तन और थोड़े थोड़े करके मैं बर्तन मांजती रोगी और दुत्ती रोगी तुझी देखी बस यहां पर मैं करी रही हूँ और आज ना मेरे यहां पर मैं जैसे इसको साफ करने लगी ना सिंक को और इसमें ना अंदर जहां से पानी जाता है उसमें इक श्टोपर लगा हुआ है और वो इतना साह के बाहर देखने के लिए कि मम्मा क्या हुआ और मेरे हाथ से ना खून इतना निकल रहा था बाद में मैंने बैंडिड लगाने के भी कोशिश की पर सायदो मेरा हाथ गिल्ला था या वो ऐसी जगह पर हम गुठे के नीचे घाओ हुआ जहां से मनलब और सिद्धे हाथ क्योंकि सारा काम सिद्धे हाथ से होता है बरतन मांजने हो सब्भून का काम हो पुच्चा लगाना हो या कुछ भी तो इस वजह से और उसमें इतनी दिक्क्त हो थी पर फिर भी मैंने का चलो छोड़ो भाई काम तो देखे करना है हाथ को बचा बचा सी के थोड़ा सा फकड आधे या क्योंकि उसका फिर होता है कि जहां दूसरे घर वो जा रही है तो वहां पे भी साथ के साथ चली जाएगी क्योंकि मेरे पस जल्दी आना होता है किसीओर के यहां पे लेट जाना होता है तो बस मैं यह सोच रही दिख्यों कि अभी मुझे थोड़ा सा अपनाना जो काम है वो बढ़ाना है और उसकी वज़े से काफी मतलब लेट होता है मेरा काम नहीं तो मेरा साड़े आट बज़े तक काम निपड़ जाता है जब तक बच्चे जाते हैं तो फिर मैं प्यों के डै कर आए कि नहीं भाई काम अगर हम अपने आप से कर लूँगी मैं तो जादा अच्छा है बकी है कि देखे शरीर का है अगर ठीक रहा तो मैं करती रहूंगी अगर ऐसा लगा कि कोई दिक्कत हो रही है या कुछ तो फिर देखिए वो बुलाना भी पड़ेगा मुझे लेकि क्योंकि ये मैंने अब रखा मंदिर के पास सामने ही रखा था ये तो उदर मैंने रसोई में भी रखा महां पे हो रही थी दिक्कत इसको रखे क्योंकि कीचन का स्पेस वैसा नहीं है कि फ्रिज रखके महां पे काम हो जाए तो फिर इसको मैंने एक साइड रख दिया वी सा ही कट आउट सा लग रहाओ इसकी साएड में मंदीर के साइड में थोड़ा श्पेस छोड़ के लगा दिया है तुरे मुझे लगाना है पोच्छा यह मैंने आज ही चेंज गया है इक तोलिया में मेरे पास मं जादा तर तोलिये से ही लगवाती थी सुनीता से भी और अपने आप से भी मैं तोले से ही लगाती हूँ तो मतलब काम करने में तो खेर कोई दिक्कत नहीं हुए आज जो मुझे दिक्कत हुई सिर्फ इसमें हाथ में जो चोट लगी मुझे मतलब जो कट गया गहरा कट गया उसकी वज़े से क्योंकि पुच्चा नहीं फोन आया था और इशू चली गई थी इशू आई हुई थी ना क्योंकि छुटी थी आजगी तो इशू आगी ती रात उनके साथी उसको भी चड़गा था बुखार आजकल वाइरल फीवर बहुत ज़्यादा चल रहा है मौसम चेंज हो रहा है पहले प्यूर हुई को वीडियो शूट नहीं किया था उस दिन प्यूर हुई को हुआ था दिक्कत कहा से आ रही कि पहले गला दुखता है फिर उसके बाद जुखाम और बुखार होता है तो वही वाइरल फीवर ही है तो वो भी फिर इशू को भी फिवर हुआ तो मैंने इनको फोन किया ये कहने लगी कि मैं तो काल काया हुआ हुँ किसी दोस्त को लेने के लिए वो भी एड़मीट हो रखे थे तो उनको घर डौप करना था फिर मैंने उधर फोन किया तो फिर जजज़े उसको ले के गए थे तो उनको पता लगा होगा फिर बाद में की हाथ कट गया तो फिर फिर उक ready का phone आया ता पूछने के लिए तो जी देखिए बस मेरा तो यही है कि प्ली जिस चीज को गलत वे में मत लेके जाए कि आप यह बोलने फिर की वही अपना काम था तो ऐसे कर दिया या बुराई कर दिया ना मैं किसी की बुराई कर रही ना मैं किसी के लिए कुछ भी गलत बो लुख रहा है या 아का जो काम है वो लहाज हो बिगड रहा है या वो तांप पर नहीं हो रहा है तो मेरे इसाब से उस चीज को छोड़ देना जादा बहस रहे अगर हम उस काम और यहादा बहदा तरीके से कर सकते हैं समय का तो दीखे में नहीं कह सकती, समय सबका अच्छा बुरा चलता रहता है, लेकिन हा, रिलेशन इतने अपने आपस में बनाए रखें कि अगर आपको जरूरत है आपको जरूरत है तो ना आपको जी जगहों में बॉलू कि हां मैं लेकर जौंगा में लेकर जाओंगा बाल बेटें ये चंगी करणो इन्में नहीं एक्ष्ट्रा लाइटे बंद करो कहा सारा दिन फालतु की लाइटे खौल कर रखो और कीचन भी साफ हो गये मेरा बहुत सारे बर्तनोते और यह न कट गया यह इतनी दि लग गया और इसे की साइड भी इसमें नहीं बटे दूसरे हाथ पर नहांके फिर लगांगी उस पर कुछ और मैं कपड़े सोच रही थी मैंने कह फैला दू पर मनलब बारी सबी नहीं आरी फुआ रही ना तो उन्हें कपड़े फैला सकते और ना रोक सकते मनलब ना तो फैल सकते ना रख सकते बच्चों की जो ड्रह ऐसे कल को कि इन्हें पहन कजा नी तो यह वाली मने यहीं डाल दी मनका इन में हवासी निकल जागी और कपड़े बाकी के में उपड़ी रख आई थी मनका अगर मोसम सा खुला था फिर करूंगी और मैं नाउंगी धूंगी और ना कर्णानी तो चला ले तो शैंपू नहीं कर रहा था बस तो अब मैं नाउंगी और बाल भी धाँंगी शैंपू करूंगी और फिर खाने वणे का देखूंगी तो बस जी यहीं पर रोक की जही स्वेट काम पड़ा तो मुझे बहुत सारे काम करने सारा काम निपटा ना जि बढ़ा तो बहुत लंबा वीडियो हो जागा तो अब चलिए जी इस वीडियो को रोकते हैं यहीं पर ही कैसी लगी कोमेंट करके जरूर बताइए अगर अच्छी लगी है तो लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब नहीं क्या है तो कर लें मिलूंगी जल्दी है एक और नही बाइब बाइब